Okay, yes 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 yes, hey to all, कैसे हो तुम सभी लोग? Can you guys see me? जल्दी से बता दो एक बार, ठीक है? अगर तुम मेरे को देख पा रहे हो, ठीक है, तो एक बार जल्दी से बता दो कि हाँ भैया वी आर लाइव और हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं Treasure Trove के कंप्लीट कीवर्ड्स। कैसे हो तुम सभी लोग? आई होप सो तुम लोग बहुत ही ज्यादा बढ़िया होगे। और मैं बता दूं यार, दिस इज बेस्ट सेशन। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसा एक सेशन जो है ना सेम एमओबी पे आउट कर दिया जा चुका है। If you are targeting your 2023 board या कभी भी, उस वाले में हम लोगों ने एक्ट 3 4 5 को जो ना पूरा डन किया था। अभी जस्ट मैं 5 मिनट बाद लाइक वापस से लाइव हूँ। This is the best session क्योंकि ये कम से कम तुम्हारे 10 नंबर बढ़वाएगा। अगर तुम यहाँ पर से भाई दो क्वेश्चन अटेम्प्ट, लाइक अटेम्प्ट करने वाले हो तो तुम्हारे कम से कम 20 से 30 नंबर बढ़ेंगे। पूछो क्यों, ये एक छोटा सा सेशन देख के हम पूरे पूरे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स जो है इसमें डिस्कस करने वाले हैं और कीवर्ड्स जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है तुम्हारे आंसर का। तो यहाँ पर से हम सारी चीजें कर रहे होंगे। लिटरली पूरी 5 पोयम और 5 Stories मैं यहां पर से खत्म करूंगा इन जस्ट 20 मिनट्स, ठीक है। तो ये अपने आप में एक बहुत ही लेजेंडरी चीज है जिसमें हम सब कुछ रिवाइज भी करते चलेंगे, ठीक है। तो आ जाओ भाई जल्दी से अपन स्टार्ट करते हैं without wasting any time and डरना मत, ठीक है। ये टीम की कुछ फालतू की क्रिएटिविटी है और यहां से हमारी एनाबेला दीदी बैठी हुई है, बट एनी विच वेज अगर अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये फालतू में इन्होंने किया होगा, एनाबेला दीदी उड़ गई, यस सर। तो अभी जो ना अपन स्टार्ट करते हैं तो मैं तुमको बता दूं, listen, first of all daffodils में क्या था भाई, एक तो वॉन्डर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, याद रखना। Host of like golden daffodils मतलब एक collection of golden daffodils. Fluttering मतलब जो ना लेकर के वो बार बार लाइक समझ रहे हो उनके tossing their heads. Never ending line मतलब कि उनका एक होराइजन बन रहा है, ठीक है। उसके बाद में 10,000 डैफोडल्स उसने एक समय पे देखे थे। टॉसिंग देयर हेड्स तुम समझ रहे हो ना, टॉसिंग देयर हेड्स, ठीक है। उसके बाद में स्पार्कलिंग वेव मतलब एक ग्लिटर आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में जोकंड कंपनी, जोकंड का मतलब यहाँ पर से हैप्पी होगा, ठीक है। उसके बाद में लेकर के अगर हम आगे बढ़ते हैं तो भाई पेंसिव मूड मतलब थोड़ा सा स्ट्रेस्ड है। ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड मतलब वो अकेले में बैठ करके सोच रहा है किसके बारे में, गोल्डन डैफोडिल्स के बारे में, ठीक है। तो यहां पर से ये कुछ 10 कीवर्ड्स है, आई होप सो अगर तुमने देखा सी, अगर तुम चाहो तो पॉज करके इनको एक बार लिख सकते हो और हाँ रिकमेंडेड होगा लिख लेना, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया गाइस, अगर अपन अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और again telling that these e books are made for free, ठीक है। अब यहां से अगर हम बात करते हैं I know why the caged bird sings, ठीक है, एक बढ़िया जादू दिखाऊं, चलो ये देखो, yes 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 yes, ठीक है, I know why the caged bird sings, ठीक है। तो भाई देखो अभी अगर अपन स्टार्ट करते हैं, एक बार और नचवा दे, एक बार मजा आएगा, रुक जाओ। यस तुम देखो भाई वो क्या मस्त डांस कर रहा है, ठीक है, केज्ड बर्ड है, खुश है बहुत, ठीक है। तो यार this is the caged bird in the parallel universe, ठीक है। तो अभी अगर हम आगे बढ़ते हैं, चलो गाइस आ जाओ, यहां पर से अगर अपन आगे बढ़ रहे होते हैं, ठीक है, तो यहां से वी ऑल जस्ट प्रोसीड, तो तुम देख सकते हो भाई कीवर्ड्स आ गए फ्लोट करते हुए, ठीक है। तो सबसे पहला कीवर्ड भी हमारा फ्लोट्स ही है, फ्लोट्स डाउन स्ट्रीम, ठीक है। फ्लोट्स डाउन स्ट्रीम मतलब कि ये जो ना फ्री वर्ड की बात हो रही होती है, जो ना लेकर के डाउन स्ट्रीम फ्लोट करती है। उसके बाद में डिप्स हिज विंग्स, ठीक है, तो लेकर के डिप्स हिज विंग्स समझ रहे हो, वो एक तरीके से एक स्ट्रीम की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो डिप्स हिज विंग, तो देखो जब तुम्हारी लाइक लेकर के एक लाइक एक बर्ड उड़ती है, ठीक है, तो वो डिप्स ऐसे मारती है ना, लाइक समझ लो। उसके बाद में लेकर के ऑरेंज सनरेज जो ना लेकर के आ रही होती है सन से, ठीक है, जिसमें ही ये डिप कर रही होती है अपनी विंग्स को। नैरो केज मतलब जो केज होता है वो नैरो है, बर्ड्स ऑफ रेज मतलब वही नैरो केज वाली। उसके बाद में क्लिप्ड एंड टाइड का मतलब ये है कि उसके देखो जो लाइक विंग्स होते हैं उनको क्लिप कर दिया जाता है, उसके जो पैर होते हैं फीट्स को टाई कर दिया जाता है। फियरफुल थ्रिल, उसके बाद में थिंग्स अननोन मतलब कि जो फ्रीडम की डिमांड कर रही है यहां पर से हमारी एक बर्ड, एक केजेड बर्ड, उसको तो पता भी नहीं कि वो फ्रीडम होती कैसी है, because he is very like she is very unknown to it, ठीक है। उसके बाद में भैया नेक्स्ट क्या आता है, अनदर ब्रीज, ठीक है, तो मतलब एक और अलग ब्रीज में उड़ना। ग्रेव ऑफ ड्रीम्स मतलब तुम समझ रहे हो वो एक तरीके से जो केज है ना, उधर पर उसके सारे सपनों का जन्म लेकर वो खत्म हो जाते हैं, ठीक है। So that's the grave of like her dream dreams, ठीक है। नाइटमेयर स्क्रीम, ठीक है, तो यानी इसको एक जब बुरे सपने आते हैं उसको लगता है कि उसको उड़ना है लेकिन वो नहीं उड़ पाती। उसके बाद में लाइक शेडो शाउट्स और उसके साथ साथ डिस्टेंट हिल पे जो ना फ्री बर्ड उड़ रही होती है। तो यहाँ पर से कुछ कुछ चीजों की लेकर के जो ना यहाँ पर से उन्होंने बात की है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन अगेन आगे बढ़ते हैं तो ठीक है, तो अगर भैया अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हम बात करेंगे किसकी, द पैट्रियट की। अब पैट्रियट तुमको पता है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है, ठीक है। अब इसकी अगर अपन बात करते हैं, एक सेकंड रुक जाओ भाई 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 भाई, यस सर, चलो बहुत बढ़िया। अगर हम आगे बढ़ेंगे तो ठीक है, तो यहाँ से हम इसके कीवर्ड्स की बात करेंगे, ठीक है, अच्छे तरीके से देखना है। एक तो मेटल मिक्स्ड, ये वाला कीवर्ड जो ना बहुत बार यूज हुआ है, ठीक है। उसके बाद में हीव एंड सोए, हाथ और पैरों को ऐसे हिलाते हैं, चर्च और स्पायर्स, ठीक है, अल्लास, ठीक है, एक एक तरीके का एक्सक्लेमेशन मार्क हो गया, हार्वेस्ट मतलब आप क्या बोते हो, पेलसाइड, उसके बाद में स्कैफोल्ड्स तुमको पता ही होगा, ठीक है। उसके बाद में ब्लीड्स, उसके हाथों से खून निकल रहा था उस समय पर, एक फ्लिंग हो गया, और ट्रायम्फ मतलब की विक्ट्री होती है, ठीक है। तो यहाँ पर से ये एक चीज जो ना तुमको लेकर के याद रखना है, बस इधर से जो ना लेकर के तुम इतनी चीजों को याद रख लोगे, इतने पॉइंट्स को अगर अपने पेपर में लिख कर लाइक लिख करके आ रहे होगे तो यहाँ से तुम्हारे को पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन अगेन आगे बढ़ते हैं तो अब अच्छे तरीके से देखना, अबाउ बेनेदिम की अपन बात करने वाले हैं, ठीक है। तो अबाउ बेनेदिम में क्या क्या था भाई, अच्छे तरीके से देख लो एक बार। यस सर, चलो अबाउ बेनेदिम की भी बात करते हैं अपन, एक सेकंड रुक जाओ। यस गाइस, अरे आजा भाई, यस चलो बहुत बढ़िया। तो अब यहाँ से हम लोग बात करेंगे अबाउट अबाउ बेनेथिम, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग बात कर रहे होंगे किसकी, अबाउ बेनेथिम की, जैसे कि एक डीप ड्रीम हो गया, एक हो गया मून लाइट, ठीक है, और उसके बाद में एक हो गया लिली इन ब्लूम, और एक बुक ऑफ गोल्ड भी याद रख लेना, ठीक है। और एक बाद में लाइक याद रखना sweet accord and then wakening light, क्योंकि वो जग रहे थे उस लाइट से बार बार, ठीक है। तो ये वाली चीज को जो ना लेकर के अपन को याद रख लेना, ये कुछ छह कीवर्ड्स है जो कि तुम्हारे आंसर में तुमको यूज करने हैं, ठीक है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो भैया हम लोगों ने यहाँ से चार पोएम्स लिटरली जो ना अपनी कितनी देर में कर ली भाई, पांच मिनट में चार पोएम्स के हम लोगों ने सारे कीवर्ड्स को डिस्कस कर लिया जो इंपॉर्टेंट जो कल के बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। अच्छा ये वाले कोर्स में तुम एनरोल कर सकते हो if you are from batch 2024 या फिर बैच 2025 एंड कमिंग फॉरवर्ड बैचेस, लेकिन 2023 वाले अब ना करें, ठीक है, क्योंकि समय निकल चुका है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं तो, तो भैया अब हम बात करेंगे नाइन गोल्ड मेडल्स की, तो ये भी एक अपने आप में बहुत ही तगड़े वाली कहानी है। तो भाई साहब इस पोएम में अगर अपन बात करते हैं, ठीक है, it's a very good like एक uh, क्या कहते हैं उसको, यस, तो यहाँ पर से जो ना अपन लोग स्टार्ट करेंगे अब इसके साथ में, ठीक है। तो अच्छे तरीके से देखना भाई, यहाँ पर से अपन लोग बात करेंगे many weeks and months in training, ठीक है, क्योंकि वहां पर जितने भी लेकर के एथलीट्स थे उन्होंने बहुत ज्यादा समय लगाया था ट्रेनिंग में। उसके बाद में स्पेक्टेटर्स बहुत सारे आए हुए थे, लास्ट रेस होने वाली थी, ठीक है। उसके बाद में नाइन यंग एथलीट्स थे, ये भी याद रखना, पॉइज्ड, ठीक है, था एक, और इसके बाद में स्टम्बल्ड एंड स्टैगर्ड यानी लाइक डगमगाया गिरा। उसके बाद में फ्रस्ट्रेशन एंड एंग्विश, फ्रस्ट्रेशन वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड था जब वो डर्ट में मिल गया। उसके बाद में स्पेशल ओलंपिक्स वो इसलिए था बिकॉज उस वाली ओलंपिक्स में हम लोगों ने एक चीज ऑब्जर्व की थी कि भाई पूरी एक प्रॉपर लाइक हम लोगों को जो ना व्यू मिला था, मतलब विच वाज लाइक टोटली एक एस्टोनिश कर देने लायक चीज थी, ठीक है। उसके बाद में भैया लेकर के हम लोग एन एंजल इन डिस्गाइज, यानी अब हम लोग Stories के साथ में स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर से अब तुम लोग देखोगे क्या क्या भाई हमारे पास में इंपॉर्टेंट वर्ड्स में, एक तो डिस्पाइज्ड है, ठीक है, उसके बाद में पुअर हाउस था, पुअर हाउस क्या होता है, जहां पर हम लोग बच्चों को छोड़ाते हैं जिनकी जो है एक प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जा रहा होता है। उसके बाद में काउंटेनेंस, देन इंट्यूशन, ठीक है, उसके बाद में अनवांटेड एलोक्वेंस, ठीक है, उसके बाद में आर्म्स हाउस, ठीक है, ये चीज याद रखनी है। व्हीलराइट एक प्रोफेशन होता है, और डिसोलेशन, भैया ये सारे वर्ड्स को जो ना अपन को कल के दिन यूज करके आना है, ठीक है। इनके मीनिंग्स को तुम जो ना लेकर के गूगल भी कर सकते हो, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि मेरे को दस पंद्रह मिनट में ही सब कुछ कराना है। तो यहाँ पर से ऑब्वियसली हम जो भी चीजों पे लाइक बहुत ज्यादा समय लगेगा उस पर समय नहीं दे रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं एक और बार, चलो एक सेकंड रुक जाओ जरा, ठीक है। So now let's get ahead with this, ठीक है। तो अभी अगर अपन अगेन आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो अपन बात करेंगे अब द ब्लू बीड की, जहां पर एक क्रोकोडाइल आया हुआ है, ठीक है। तो अब यहां से देखो अगर मैं आगे बढ़ता हूं तो, तो अच्छे तरीके से देखना भाई, एक सेकंड रुक जाओ, यस सर, ठीक है। अरे भाई ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज नहीं, वो पीछे ही छूट गया, एक सेकंड एक सेकंड एक second, yes just a minute guys, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहां से आप तुम देख सकते हो इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्या क्या है भाई। एंटी डायलूवियल सॉरियन, ये क्या होता है, तुम्हारा एक बहुत ही बड़ा पुराने टाइप का जो ना क्रोकोडाइल होता है। पेरी प्री हिस्टोरिक जगरनॉट, मतलब जो चीज बहुत समय से चली आ रही है। उसके बाद में फेरोसियस एंड फॉर्मेडेबल, ठीक है। और एक आर्मर्ड हाइड होता है, एक क्लैंकिंग होती है, नोमैटिक भाई नोमैटिक। उसके बाद में लेकर के हे फॉर्क, एक जिससे लेकर के जो ना सीबिया ने उसकी आंख में लाइक लाइक उसको जो ना मार दिया था, स्मैक किया था, ठीक है, एक तरीके से कन्वर्जन एंड देन रिफ्रैक्शन तुम जानते हो, जिसकी वजह से लेकर के वो एक जो ब्लू बीड था जो कि ग्लास का पार्ट था वो ग्लिटर कर रहा था। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं अगेन तो ठीक है, तो अभी हम लोग किसकी बात करेंगे मैं तुमको बता दे रहा हूं, एक सेकंड रुक जाओ। यस सर, तो अभी अपन बात करेंगे तुम्हारे यहां पर से लेकर के द ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज की, ठीक है। तो अब भैया ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज में ऐसा क्या क्या है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो आ जाओ भाई साहब, बिल्कुल कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सोफोमोर एक वर्ड याद रख लेना, startled, then leaped, disgustedly, strikingly handsome, chiseled, about, glad, glad यही हिटलर वाली चीज आ रही है, और उसके बाद में एपिटोम, ठीक है। तो यहां पर से ये कुछ नौ वर्ड्स है जो कल के दिन तुमको यूज कर लेने हैं, ठीक है। उसके बाद में भैया अगर अभी अपन आगे बढ़ जाते हैं अगेन तो, तो भाई साहब देखो मेरी बातों को सुनना, यहां पर से अगर अपन लाइक अगेन आगे बढ़ेंगे तो अब हम बात करेंगे all summer in a day की, ठीक है। तो all summer in a day में भैया हमको क्या क्या यूज करना है मैं तुमको बता दे रहा हूँ, एक सेकंड रुक जाओ जरा, ठीक है। Yes guys, so now let's start with this, ठीक है। तो इसमें क्या क्या वर्ड्स है भैया, एक तो है गोल्ड और येलो क्रेयॉन, ठीक है, जो कि सन के रिलेशन में बोला जा रहा है, फेवरिश व्हील, ठीक है। उसके बाद में एक फ्रेल, एक देन क्लस्ड, ठीक है, उसके बाद में लेकर के एवलांच एंड टोर्नाडो, उसके बाद में वॉल्केनिक इरप्शन एंड देन हरिकेन, ठीक है, रेपरकशंस, उसके बाद में फ्लेमिंग ब्रॉन्ज, ठीक है, देन ट्यूमल्टुअसली, ठीक है, लाइक ट्यूमल्टुअसली, और उसके बाद में लेकर के तुम्हारा स्टेयर ऑफ मिस्ट, ठीक है, ये वर्ड क्या होगा भाई, ट्यूमल्टुअसली, ठीक है, और यहां पर से स्टेयर ऑफ मिस्ट, ठीक है। और इतना अगर तुमने यहां पर से वर्ड्स को लिख दिया कल के दिन, तुम ये समझ लो तुम्हारे पूरे पूरे नंबर जो ना कल के दिन बच जाएंगे, ठीक है। So remember that to use these words because this is just gonna improve your marks like बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से, ठीक है। तो यहां पर से हमारा पेन भी डिस्चार्ज हो गया, एक सेकंड रुक जाओ, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यस सर, कोई और वर्ड्स रह गए हैं क्या, एक सेकेंड, Okay yes guys, so we are just done with this session as well. और तुम्हारा ये वाले एक चीज को भी हम लोगों ने डन कर लिया in just like 10 minutes, literally 10 मिनट में सब कुछ रिवाइज हो चुका है, ठीक है। तो अब कल के दिन में जो ना लेकर के, भाई ई बुक डल चुकी है यार, ई बुक डल चुकी है, ठीक है, आ रहा है समझ में? Yes sir. Little match girl रहेगा, अरे बाप रे यार रुक जाओ, अरे यार चलो ठीक है मैं लिखवा रहा हूँ भाई लिटिल मैच गर्ल, छुटवाऊंगा कुछ नहीं, टेंशन नहीं लो, एक सेकंड रुक जाओ बस। इसके बाद में अपन एक और बार लाइव आ रहे हैं, रिमेंबर दैट, ठीक है। लिटिल मैच गर्ल तो स्टोरी थी ना, अच्छा वो इसी में नहीं था, एक सेकंड रुक जाओ। द लिटिल मैच गर्ल है तो भाई लाइब्रेरी में हमारी, तो यानी होगा तो 101%। चलो लिखो, आ जाओ। हाँ भाई लिखो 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 लिखो, यस सर लिखिए। ओए भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो एक तो याद रखना ग्लूम, ठीक है, एक क्या याद रखोगे भाई ग्लूम, ठीक है। सेकेंडली दूसरा कौन सा है तुम्हारा, दूसरा आ रहा है भाई साहब इसमें बेयर हेडेड एंड बेयर फुट, ठीक है, जो कि वो लड़की थी, ठीक है, bare headed and bare foot हो गई थी वो, क्योंकि वो तो वैसे भी अपने मम्मी की, अ, स्लीपर्स पहन करके आई थी, जो कि बहुत ज्यादा बड़ी थी साइज में, ठीक है, बेयर हेडेड एंड बेयर फुट, ठीक है। उसके बाद में एक और क्या है भाई, एक और बता दे रहा हूँ, रुक जाओ जरा, थर्ड वर्ड कौन सा आ रहा है, यस, तो यहाँ से आ रहा है हडल्ड, ठीक है, हडल्ड। उसके बाद में भैया नेक्स्ट क्या आ रहा है, फोर्थ वर्ड आ रहा है टक्ड, ठीक है, टक्ड। देन उसके बाद में भैया फिफ्थ वर्ड क्या आ रहा है, फिफ्थ वर्ड हमारा आ रहा है भैया क्या, स्प्लटर्ड, ठीक है, स्प्लटर्ड, स्प्लटर्ड, ठीक है, S P L U T T E R E D. उसके बाद में भैया अगर हम सिक्स्थ वर्ड की बात करेंगे तो सिक्स्थ क्या आ रहा है भैया, रोस्ट गूज, ठीक है, रोस्ट गूज आ रहा है भैया। उसके बाद में भैया अभी सेवेंथ वर्ड क्या आ रहा है, सेवेंथ वर्ड क्या आ रहा है भैया, स्ट्रीमिंग डिलीशियसली, स्टीमिंग लाइक डिलीशियसली, ये रोस्ट गूज की बात हो रही है, स्टीमिंग डिलीशियसली, ठीक है। उसकी जो लाइक, अ, तुम समझते हो ना, लाइक हम कहते हैं खुशबू अच्छी आ रही है खाने की, तो वही चीज, ठीक है, यस। उसके बाद में एट्थ क्या होगा भाई साहब, वेडल्ड, ठीक है, वेडल्ड होगा, ठीक है। उसके बाद में भैया नाइन्थ का क्या होगा, नाइन्थ का हो जाएगा हमारा फ्लेयर्ड अप, ठीक है। और हाँ, अगर तुम्हारे पास लिटिल मैच गर्ल्स है, जो कि बहुत ज्यादा मेरे को लगता है शायद से क्वेश्चन आ जाए, I am not like setting any prediction कि तुम वही पढ़ के जाओ, मैं बता रहा हूँ, लग रहा है कि कल आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर से फ्रोजन टू डेथ, ठीक है, फ्रोजन टू डेथ। चलो हो गया सर। ये जो है ना तुम्हारे को कुछ कुछ याद रख लेना है, ओके, ये कुछ कुछ ऐसे है जो तुम्हारे को याद रख लेने हैं, ठीक है, आ गया समझ में? Yes sir. E book is on the app, yes e book is on the app, you guys can just check it out, ठीक है। अब अगर मैं तुम्हें बताऊं आज कितने बच्चों ने ऐप डाउनलोड किया तो तुम लोग जो ना सच में डर जाओगे, फिर तुम्हें समझ में आएगा क्यों मुश्किल होता है इतना। आज 9,900 बच्चे थे ऐसे एक्स्ट्रा नए जो जिन्होंने ऐप पे नया नया रजिस्टर किया है, तुम समझ रहे हो, इसलिए दिक्कत आती है पोर्टल पे। और कल सुबह तक ये काउंट बीस पच्चीस हजार लैप करेगा। यस सर। अब वहां पर हमारी टीम पगला रही है रिस्पॉन्स कर करके। मेरे से पूछो भाई, तुम्हारे लिए तो ई बुक है वो, मेरे लिए तो बहुत बड़ा कष्ट है। 9,900 बच्चे, आप समझ रहे हो, अब उन्हें सॉर्ट आउट कैसे करेंगे यही समझ में नहीं आ रहा, बट एनी वेज देख लेंगे भाई जो भी है। अबे 9,900 बच्चों ने फ्री में लिए, पैसे नहीं दिए। अगर दस दस रुपए करके देते कितना रुपए हो जाता भाई? एक सेकंड रुकना जरा, रेवेन्यू कितना जाना था? 9,900। अबे 10,000 मान लो ना, सीधा सीधा 10,000 इंटू अस्सी, एक जीरो लगाया एक, अबे 8 लाख रुपए। ठीक है भाई, 100 रुपए के हिसाब से अगर आप बात करते 180 वैसे तो ठीक है, सही है भाई। भाई तो 10,000 नहीं तो 1000 तो ले ही लेते, कुछ तो कमा ही लेते। चलो ठीक है, सही है भाई, अच्छी बात है, पढ़ लेना यार, ठीक है प्लीज़, सही है भाई। अब तो मैं ही जान रहा हूँ कैसे खुद से सही बोल रहा हूँ मैं, इमेजिन दैट इतना <laughs> पैसा सामने रखा हो। ठीक है भाई, बढ़िया है, सही है भाई, सही है, सही है, बढ़िया तो है, कितना अच्छी बात है यार, एकदम मस्त है। अब देखो ये तो आ, ये तो एक हुआ, और ये जो 10,000 बच्चों का पोर्टल कॉस्ट निकालना है वो कौन देगा? वो अलग है बेटा, वो अलग है, समझ रहे हो, वो अलग है, वो भी मैं ही दूंगा, वो भी वो थोड़ी देंगे, वो भी मैं दूंगा, वो भी मैं ही दूंगा। ठीक है भाई, बढ़िया है, अच्छा है, सही है, ओके। वो भी, वो भी तो मैं ही दूंगा ना ये 10,000 बच्चों का। 13.5 रुपीज से लगा लो, लगा लो 13.5 रुपए से, क्या हो जाएगा?
एक सेकंड, उतरी भाई हम लोगों ने यानी 2000 बच्चों का प्लान किया था सिर्फ। थ्री सही है भाई, नहीं सही है भाई, बढ़िया है, पढ़ो। अब अगर मैं सच बता रहा हूं ना, अगर अब बेटा तुम लोगों ने बीएसआर में एनरोल नहीं किया, ठीक है, अगर तुमने अब बीएसआर में एनरोल नहीं किया, रिमेंबर that बेटा मैं खा जाऊंगा तुमको इज्जत से। कितने 600 रुपए का कोर्स हैगा, रेवेन्यू रेवेन्यू पे बात कर ले कितना आ जाए भाई, भाई 200 बच्चे तो एनरोल कर ही लेना कम से कम, पैसा तो वापस आए कम से कम। BSR is board saviour series, that is board saviour series 600 rupees cost करती है, जिसमें आपको one on one interactive way में पढ़ाया जाएगा। वो अलग खर्चा है भाई, तुम लोगों को लगता है वन ऑन वन इंटरेक्टिव, पता है बड़ी बड़ी कंपनियां क्यों लाखों रुपए मांगती है? तुम्हारा एक मतलब एक महीने का 1300 रुपए पे करना होता है, समझ रहे हो? 1300 rupees is the price we have to pay तुम्हारे को वहां पर बनाए रखने के लिए। वो है सबसे बड़ी दिक्कत, वो हम लोगों को जूम को देना पड़ता है, जिससे one on one interactive feature मिलता है फिर हमको, तब जाके तुम पढ़ पाते हो। और वो हो रही है पूरी चीज अभी लॉस में, क्योंकि अब समय कम है इसलिए। यस सर, चलो बहुत बढ़िया सर। अच्छा बाकी see we are just up for like, अगर तुम लोग हेल्प करना चाहो तो, वैसे तो मैं बोलता नहीं हूँ, पिछली साल तक बोलता भी था, ठीक है, ऑल दो इट्स ओके यार, कोई टेंशन वाली बात नहीं है भाई, वी ऑल मैनेज, ठीक है। So clarify knowledge at the rate Y B L, ठीक है, clarify knowledge at the rate Y B L is the UPI ID, if you want to donate you can like donate over there, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, क्या ही कर सकते हैं, यही कर सकते हैं भाई। चलो bye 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 bye. Okay sir, सही है भाई, कल के पेपर का आता पता नहीं है, 1.5 लाख रुपए का नुकसान खाए हैं आज। सही है भाई, बढ़िया है, जा रहा हूँ, बाय, अभी आ रहा हूँ 10 मिनट बाद फिर से, बाय बाय बाय। हाँ भाई चंदा करो अब, चंदा, यस गाइस डू चंदा, चंदा करो यार, चंदा। 2000 बच्चों की सोची थी, ये 10,000 का आना तो अभी अभी आप समझ में आ रहा क्यों भाई अब। चलो ठीक है भाई, बाय।